तो अज़िए अज़ए टो आज दोस्तों आज विले के आगया वहां सारे न्यूज अप्लेट्स को और दोस्तों मैं शुक्रूंगा आज अटो अप्डेट्स से तो आटो वाज में सबसे पहले अप्डेट्स निकलके आ रहा है BMW की तलब से दोस्तो BMW का Vision EQX basically दोस्तो यह एक concept है नया दोस्तो यह electric car होने वाली है और इसकी range होने वाली है 1000 km की दोस्तो काफी जबरों से होंगा मतलब इतनी range अभी तक सुनी नहीं है मैंने और दोस्तो यह अभी car जो है 3rd of January को debut करेगी और दोस्तो उसके बाद भी पता चल पाएगा कि इसकी availability जो है कहां कहां company रखेगी और अगर यह इंडिया में आएगी तो दोस्तो यह 2022 में तो नहीं आपाएगी 2023 में आएगी बाकि देखते हो दोस्तो कि आएगी भी यह नहीं आएगी क्योंकि अभी तक availability clear नहीं हुई है पर दोस्तो इसके दर आपको में लेगा 2.4 लिटर का और 2.8 लिटर के दो तरह के इंजन बेसिकली एक petrol होने बाला है पूर वाला और 2.8 वाला जबाद वो डीजल इंजन होने वाला है जोस्तो इसका मतलब गाली बहुत powerful होने वाली है ऐसी हो भी है और दोस्तो देखते हैं क्य आपके इसका प्राइस क्या होना चाहिए आप बताईएगा और दोस्तो एक टेक्नोलोजी के बार में बात करते हैं मारूति सुलुकी ने कहा है कि उनकी जो नई गारियां आ रही है बेसिकली जो उनने नई लॉंच की है रिसेंटली स्लेयरियो या सुलुकी स्ट्ट का तो कंड़ते हैं दोस्तो और रही होती है सबसे पहले और सबसे बड़ी न्यूसिकल के आ रही है यह दोस्तों गेम चेंजर लगा सकते हैं इसे दोस्तों आज कॉलकॉम की तरह से कॉलकॉम स्नैप ड्रेगन एट जैन वन को अनौस कर दिया गया है दोस्तों बहुत ही पावरफुल प्रसेसर निकल के आ है सामने दोस्तो AI बेस जो है इसका 4X से इंक्रीज हो चुका है दोस्तों यह जो अवराल आपको बता हूँ जो चिपसेट है यह 20% जादा पावरफुल है ट्रिपल एट से दोस्तों बहुत ही जवरस है और 5G मॉटरम जगारा अंतर लगे होए हैं बहुत ही पावरफुल दोस्तों ओवराल म नहीं यह हीटिंग इशू ना आ जाए इसमें क्योंकि 3GH है दोस्तों इसका मतलब यह है कि बहुत ज़्यादा पावरफुल प्रसेसर है और यह 4NM बेस है यानि कि 4NM की फब्रिकेशन के उपर बना हुआ है तो अगेन बहुत ही जवरस प्रसेसर बाकी दोस्तों आपको पत अधर नहीं हैं कौन पहले लेका रियल भी तो मुझे रखता है बात में लेको आएगा पहले लेकर हैं और रियलमी का जीटी टू प्रो तो दोस्तों अलग अलग फोंस हैं काफी पावरफुल होने वाले हैं बाकी जैसी लौज़ेंगे जोस्तों आपको जरूर बताऊंगा और दोस्तों आग ट्विटर ने बैंग कर दिया है परस्नल शेरिंग को परस्नल इमेज या परस्नल इसको उनके कंसेंट के बिना उनकी पर्मिशन के बिना तो आपका जो कंटेंट है वो बैन हो जाएगा तो बेसिकली जोस्तों ट्विटर ने इसको इशू कर दिया है आज और अगर आप किसी और का परस्नल इमेज वीडियो फोटो या कुछ भी परस्नल चीज को अपलोड क अज वीडियो ने अपने टेलिवीजन ऑनलाइन स्टोर को इंडिया में रिश्टर कर लिया है तो साथ में ये दो मॉडल भी लाउच कर देंगे इसका मतलब दोस्तों पहले मैंने वीडियो जो है आफ्लाइन स्टोर में सुना आ गईना गई और मुझे इसके बार में ज्या का अडिशन दोस्तों यह 5G होने वाला है A15 बायोनिक चिप के उपर जो की लेटेस्ट है दोस्तों राउच हुई है आइपोन 13 सीरीस के अंदर और दोस्तों बता दूं आपको इसके अंदर आपको बहुत ही बड़ीया परफॉरमस मिलने वाली है 5G दो है दोस्तों प्लस इ जो वैसी रहने वाला है fingerprint sensor जो है उसका वही home button के उन्दर होने वाला है बाकी देखते हैं उसको और क्या कुछ detail निकल के आती है सामने और दोस्तों Google Pixel 6 की जो series है ना यह मतलब बहुत जाड़ा issue दोगरा आ रहे हैं इसके अंदर Google Pixel 6 और 6 Pro इन दोनों के अंदर अब जो है charging का issue आ रहा है basically अगर आप USB type C से चार्ज करते हो या कोई और भी मतलब वैस्तों विजगली USB type C ही लगती है मतलब जो company की साथ में आती है या फिर किसी और charger के साथ में तो दोस्तों उससे चार्ज नहीं हो पा रहा है सही धंसे तो यह वाला issue आ रहा है सामने बहुत सारी user ने र अपने box के अंदर charger नहीं रखा है तो दोस्तों ये एक Macon का बड़ा issue फिर से निकल के आ है charger आपको अलग से लिना पड़ेगा तो दोस्तों आप जो है इसमें issue आ रहा है तो दोस्तों आज नतिंग की तरह से year one black color में लॉंच हो चुके हैं इंडिया में दोस्तों इंका price नि 999 डूपीस का दोस्तों ये भी अवेलबर हो चुके हैं आप इन्हें परचेस कर पाओगे चल्दी तो दोस्तों आज जो है Apple Macbook Pro 16 वाला उसके अंदर भी charging issue आ गया है तो यानि की Google ही नहीं Apple के प्रोड़क्ट में भी कईना की charging का issue आ रहा है और दोस्तों जो MagSafe है उसकी मज में क्या करता है और दोस्तों तो अगला अपडेट करके आ रहा है मोटो की तरफ से यानि की Motorola और दोस्तों मोटो को है काम कर रहा है एक in display camera sensor के उबर यानि की वो अपना एक नया phone लेके आने वाले है जल्दी जिसका camera होगा under display तो काफी अलग सा experience मिलने वाला है दोस्तों अभी जो है मोटो भी इस लिस में जुड़ी जाएगा काफी अच्छी बात है और दोस्तों आज एम्रेस की तरफ से उनके dots tune TWS इस launch हो चुके हैं इंडिया में दोस्तों ये price करते हैं 21999 के ओपर काफी अच्छे TWS हैं दोस्तों आपको sound quality बहुत अच्छी मिलने वाली है इस क्रिप्टो करन्सी के बारे में आदस्तों कई इंडिया में नहीं किया जाएगा बहुत अच्छा अपडेट इकलकर आए तो अभी जिल नोगों को डर रख रहा था कि हम क्रिप्टो करन्सी खरी देंगी दूप जाएगा यूँश हो जाएगा तो नहीं होने वाले हैं दो यानि कि इसके उपर रूल बेसिकल भी बनाएंगे कि आप लोग कैसे खरीज सकते हो, कितना खरीज सकते हो, किस तरीक से रख सकते हो या और चीजों के बारे में तो दोस्तो इन्हें आप परचेस कर पाओगे, बैंड नहीं होने वाले हैं और हमें लग रहा था कि शायद तो ताइगून आल स्पेस और उनकी टी रॉक जो अकि यस्जों भी आती है। दोस्तों, यह दोनों कार्स को उनने अभी डिस कंटिन्यू आ कर दिया है। । आज ही यह अप डेट उनकी दरफ से निकल के आया है। चुक्चापुन ने दोस्तो इसको डिसकंटीन्यू कर दिया है बताया है नहीं पहले और दोस्तो टाइगून का जो नया वर्जन आएगा जो की इंडिया में ही शायद सेंबल हो जाएगा तो वो आएगा अगले बंद तो अभी जो टाइगून का और स्पेस और टी रॉक जो एस्यू भी चलती है वो हो चुकिए इंडिया में डिसकंटीन्यू तो दोस्तो आज के बस इतने ही टेक और आटो के अपडेट से तो दोस्तो आप रहेगा आपको कौन से जादा अच्छा लगा मुझे जादा अच्छा लगा है कॉलकॉम सेब रगन एट जन वन जो लॉच